दोस्तों 2023 से फॉर्म भरने जाएंगे पटवारी के, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन आप ऑफिशियल वेबसाइट में देख सकते हैं। और ये नोटिफिकेशन तो पेज नंबर 93 में जाने से पहले मैं बता दूं तो यहाँ पे लिखा हुआ है, काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हैं, ठीक है ना। तो पटवारी के इसमें भी ऑप्शन नहीं दिया है, पटवारी के पेज नंबर 3 में है, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है पटवारी कार्यपालिका हेतु भर्ती परीक्षा, ठीक है ना। तो आवेदन भरने की प्रारंभ तिथि होगी 5 जनवरी 2023 से और अंतिम होगी 19 जनवरी 2023, ठीक है। अब इसका परीक्षा शुल्क क्या होगा, सीधी भर्ती यदि आवेदन करना चाहते हैं आप तो पाँच सौ रुपये जनरल से आएंगे और एस टी एस सी के लिए 200 और बैकलॉग के लिए कोई शुल्क नहीं लगेगा, सीधी भर्ती रहेगी, ठीक है। अब चलते हैं 93 पेज में, 93 पेज में, ठीक है। तो 93 पेज अपन इस तरह से स्क्रॉल डाउन करते हैं ताकि आगे पीछे ना हो, या तो डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं 93, एंटर किए। यहाँ पे लिखा पटवारी चयन परीक्षा, इसका नोटिफिकेशन आप इस तरह से जूम, आप इसकी परिभाषाएं मत पढ़िए, परिभाषाएं पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे लिखा है वेतन यदि आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो बावन सौ से बीस हज़ार के बीच मिलेगा और इक्कीस सौ का ग्रेड पे मिलेगा, ठीक है ना। अर्हताएं यानी कि परीक्षा में बैठने के लिए उम्मीदवार कौन कौन होंगे, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि हो, पटवारी चयन परीक्षा के लिए CPT score card, Hindi typing और कंप्यूटर दक्षता सहित उत्तीर्ण होना चाहिए। सीपीटीसी उत्तीर्ण न होने पर चयनित अभ्यर्थी को सीपीसीटी परीक्षा नियुक्त के पश्चात तीन वर्ष के अंदर उत्तीर्ण करना होगा, नहीं तो आपकी पटवारी चयन निरस्त कर दी जाएगी। यानी कि आपके पास सीपीसी नहीं है, सीपीसीटी नहीं है अभी और पटवारी में आपका चयन हो गया है, तो आप तीन साल के अंदर सीपीसीटी की परीक्षा उत्तीर्ण करके सबमिट कर सकते हैं। सीधी भर्ती के प्रथम तीन वर्ष के दौरान चयनित अभ्यर्थी का वेतन मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासन विभाग मंत्रालय के ये ये जो भी लिखा हुआ है इसके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस अनुसार दिए होंगे। टिप वन, ऑनलाइन आवेदन पत्र में भरी गई जानकारी का सत्यापन चयन के समय राजस्व विभाग द्वारा परीक्षा में नियुक्त पत्र प्रदान करने के पूर्व किया जाएगा। टिप नंबर दो, विभाग के पद कार्यपालिका होने की स्थिति में भर्ती हेतु आदिम जनजाति, बैगा, सहारिया एवं भारिया के अभ्यर्थियों को परीक्षा से छूट का प्रावधान नहीं होगा। वह अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी के रूप में परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, यानी कि आपको छूट नहीं मिलेगी पर आपको आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। टिप नंबर तीन, आवेदन द्वारा ऑनलाइन परीक्षा आवेदन भरने हेतु आवेदक का पंजीयन मध्य प्रदेश रोजगार पंजीयन में होना अनिवार्य है। तो मध्य प्रदेश रोजगार में आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। रजिस्ट्रेशन किस तरह से करवाते हैं यदि आपको नहीं पता तो कमेंट कीजिए, नहीं तो वीडियो सर्च करके देख सकते हैं। आरक्षण, आरक्षण की बात ना करें, ठीक है। स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करते हैं।
आरक्षण आरक्षण ठीक है, तो आप आराम से पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पे लिख रहे हैं आरक्षण से सॉरी स्थानीय निवासी, भारत का नागरिक हो तथा मध्य प्रदेश का स्थानीय निवासी होना अनिवार्य है। आयु सीमा, अभ्यर्थी की आयु गणना एक जनवरी 2023 से निर्धारित की जाएगी। <clears throat> सामान्य प्रशासन विभाग मध्य प्रदेश शासन के पत्र ये तेरह जनवरी दो हज़ार सोलह संशोधित, अरे ये सब फालतू है। परीक्षा का तारीख, खुली प्रतियोगिता से सीधी भर्ती के भरे जाने के पदों के लिए 18 से 40 वर्ष आपकी न्यूनतम या अधिकतम आयु होनी चाहिए। जिनको छूट है उनको छूट मिलेगी पाँच साल की, ठीक है। अब और स्क्रॉल डाउन करते हैं। अब यहाँ पे ऐसा तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है कि जो मैं बताऊँ आपको और जो आपकी जानकारी ठीक लगे। बस यहाँ पे आप Seat देख लीजिए ना। तो सीधी भर्ती पटवारी की कुल दो हज़ार सात सौ छत्तीस पद हैं। इसको जूम कर लेते हैं, आप स्क्रीनशॉट करके देख सकते हैं ताकि आप आवेदन करें या नहीं, ठीक है। क्योंकि काफ़ी लोग भरते हैं और होता चयन नहीं है तो काफ़ी ख़राब लगता है, क्योंकि किराया उराया बहुत कुछ लग जाता है जाने आने में, ठीक है ना। तो यदि आप जनरल से हैं और तो आपको ओपन चार सौ सतासी, महिला है तो दो सौ बीस, भूतपूर्व सैनिक है तो ओपन सड़सठ, महिला है तो सत्रह, संविदा कर्मी है तो एक सौ उनतीस, महिला है तो पचपन, टोटल नौ सौ पचहत्तर। E W M E W S का एक सौ पैंतीस ओपन है तो महिला है तो इक्यावन, भूतपूर्व सैनिक है तो आठ, महिला के लिए कोई नहीं है, संविदा कर्मी तो पच्चीस और महिला के लिए चार, <coughs> टोटल दो सौ तेईस। अनुसूचित जाति यानी कि एस सी के लिए है एक सौ नवासी ओपन में, महिला है तो पचहत्तर, भूतपूर्व सैनिक है तो सोलह, महिला है तो एक, संविदा कर्मी सैंतालीस, महिला है तो नौ, टोटल तीन सौ सैंतीस। एस टी यानी कि अनुसूचित जनजाति, इनके लिए ओपन में दो तीन सौ दो, महिला है तो एक सौ तैंतीस, भूतपूर्व सैनिक है तो चालीस और महिला है तो सात, संविदा कर्मी में है तो अठहत्तर, महिला है तो छब्बीस, टोटल पाँच सौ छियासी। अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी है तो तीन सौ सोलह, महिला है तो एक सौ बयालीस, भूतपूर्व सैनिक में ओपन में बयालीस, महिला है तो पाँच, संविदा कर्मी में छियासी, महिला है तो चौबीस, टोटल छः सौ पंद्रह। दिव्यांगों के लिए एक सौ सोलह रिक्त में से डबल जीरो वी एच, उनतालीस ई एच, छत्तीस एल डी एवं इकतालीस एम डी निःशक्त के लिए आरक्षित है। जिस श्रेणी का निःशक्त इन पदों के लिए चयनित होगा उसे उस श्रेणी हेतु मान्य किया जाएगा। यह पद प्रत्येक श्रेणी की बिना वर्ग ओपन रिक्तियों में समाहित है। तो यही था नोटिफिकेशन। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। यदि आप इसमें आवेदन करने के इच्छुक हैं तो आवेदन कर सकते हैं।
अब ये लिखा है जिला वाइज, तो अब जैसे लिखा पटवारी पद के जिला वाइज स्तरीय वर्गीकरण आरक्षण तालिका, तो अब इसको आप देख सकते हैं, ठीक है, नोटिफिकेशन Download करने के बाद। बस इतने इस वीडियो में, धन्यवाद।